हाय डियर फ्रेंड, आप सभी देख रहे हैं Soil mechanics और Soil mechanics में आज हम कुछ numerical करने वाले हैं जो ये चैप्टर नंबर थ्री चल रहा है, ठीक है। तो ये चैप्टर नंबर थ्री में कुछ numericals करेंगे, आ, देखते हैं कैसा numericals है, किस टाइप का numericals है और आपके लिए काफ़ी कुछ हेल्पफुल भी रहेगा, ठीक है। Numericals देखने से पहले आ, एक रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शेयर कर लीजिए, ठीक है। और numericals कैसे सॉल्व करना है नोटबुक लेकर बैठेंगे तो काफ़ी कुछ आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। जैसा देखिए क्वेश्चंस आपके सामने दिख रहा है, क्वेश्चन को सबसे पहले पढ़ो और उसके अकॉर्डिंग आप गिवन डाटा तैयार कर लो, ठीक है। तो जैसे क्वेश्चन में दिया है कि while testing on a clay, ठीक है, following property of the soil were noted, ठीक है। क्ले का टेस्टिंग किया गया, क्ले उसकी आ, कुछ प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर दिख रही है। देखिए जैसे पहला वैल्यू दिया है नेचुरल वाटर कंटेंट कितना है 45%, तो यहाँ पर देखिए नेचुरल वाटर कंटेंट यहाँ पर ले लिया गया है और वैल्यू में यहाँ पर लिख दिया गया है। दूसरा लिक्विड लिमिट, तो डब्ल्यू एल से इंडिकेट करते हैं, वो भी 49% है, तो उसकी वैल्यू 0.49 आ गया, ठीक है। उसके बाद से प्लास्टिक लिमिट भी दे दिया है 26%, तो 26% यहाँ पे आपकी वैल्यू 0.26 आ गया। अभी फाइंड क्या करना है, plasticity index. तो plasticity index में आप यहाँ पे देख सकते हैं उसका फॉर्मूला क्या होता है, डब्ल्यू एल मतलब liquid limit minus plastic limit, value में रख देंगे और फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे वैल्यू पुट करोगे आपको डायरेक्टली मिल गया कितना, 23% मिल गया। इस तरीके से आप उसकी plasticity index find out कर सकते हैं। मेन क्या है, फॉर्मूला याद रखना, ये उसका फॉर्मूला है, ठीक है। ये फॉर्मूला याद रखना चाहिए कि आईपी की value W L minus W P होती है, ठीक है। ये फॉर्मूला अगर याद है तो आपके लिए आसान है plasticity index निकालना, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्या बोला है, liquid liquidity index find out करना। तो liquidity index की अगर मैं बात करूं तो liquidity index का फॉर्मूला क्या होता है, अगर liquidity index का फॉर्मूला अगर याद है तो आपके लिए आसान है। जैसे यहाँ पे फॉर्मूले आप देख सकते हैं कि फॉर्मूले liquidity index का क्या है, natural water content minus plasticity limit upon plasticity index into hundred है, ठीक है। अभी यहाँ पर इन सारी वैल्यू को पुट कर दो, ठीक है। सारी वैल्यू को देखो, नेचुरल वाटर कंटेंट की वैल्यू 0.45 था, यहाँ पे वैल्यू पुट करना, यहाँ पर परसेंटेज में नहीं पुट करना, ठीक है, क्योंकि परसेंटेज में करोगे तो मिस्टेक हो जाएगा, इसलिए क्योंकि यहाँ पे 100 किया ही है ऑलरेडी, वो परसेंटेज में आएगा, तो आपने वैल्यू पुट करनी है यहाँ पे। तो देखिए नेचुरल वाटर कंटेंट का 0.45 पुट कर दिया है, ठीक है, और zero point zero two six, zero point two six जो वैल्यू है वो प्लास्टिक लिमिट के हैं, और 23% आया था, तो वैल्यू में इसकी plasticity index की वैल्यू 0.23 वैल्यू पुट किए और 100 से मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो परसेंटेज में आ जाएगा liquidity index का। फॉर्मूला मेन इंपॉर्टेंट है, फॉर्मूला अगर आपको याद है ये फॉर्मूला तो आपके लिए आसान है, ठीक है। फॉर्मूले लिख, मैंने पहले भी बताया है कि जितने फॉर्मूले मैं बता रहा हूँ एक चार्ट बना लो, सभी चैप्टर वाइज फॉर्मूले वहाँ पे लिख लो ताकि आपके लिए इजी हो जाए।
देखो चार्ट बना के रखोगे और अपने बेडरूम में लगा लो, चाहे कहीं पर भी जहाँ सुटेबल हो वहाँ लगा लो, दिन में एक दो बार उसको देख लो, रिवाइज कर लो, आपके लिए Soil mechanics बहुत ही ईजी हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि फॉर्मूले याद रहेंगे तो कभी भी उस फॉर्मूले का यूज करके आप फाइंड आउट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ liquidity index तीसरा था, कंसिस्टेंटी, कंसिस्टेंसी index find out करना था, कंसिस्टेंसी। तो उसके लिए फॉर्मूला क्या है, liquid limit minus natural water content upon plasticity index into hundred कर देंगे। यहाँ पर भी वैल्यू पुट करेंगे तो देखिए लिक्विड लिमिट की वैल्यू 0.49 है और वाटर कंटेंट जो है नेचुरल वाटर कंटेंट की वैल्यू 0.45 अपॉन 0.23 plasticity index की वैल्यू पुट की है और सॉल्व किए तो आपकी वैल्यू आ गई 17.39 परसेंटेज, ठीक है। तो ये कंसिस्टेंसी index भी इस तरीके से फाइंड आउट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आशा करता हूँ ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा कि तीन फाइंड आउट करने थे, plasticity index, liquidity index and consistency index, इस तरीके से फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। फॉर्मूला अगर पता है तो गिवन डाटा के बेस पे आप फाइंड आउट कर सकते हो कि कैसे इसकी वैल्यू पता होगी, ठीक है। फाइंड आउट कैसे होगी ये कॉन्सेप्ट आपको सीख जाएगा। चलिए कुछ और एक एग्जांपल कर लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्ले सॉइल का सैंपल हैज वाटर कंटेंट दे दिया है, लिक्विड लिमिट दे दिया है, प्लास्टिक लिमिट दे दिया है। इसके प्रीवियस में भी यही सेम चीज़ें दी थी। क्या कैलकुलेट करना है, plasticity index, liquidity index, consistency index. Same जो प्रीवियस क्वेश्चन अभी आपने किया उसी की तरह सेम है, बस वैल्यू चेंज किया है, ठीक है। वैल्यू चेंज कर दिया, वाटर कंटेंट की वैल्यू आई थिंक अगर देखो ना तो वाटर कंटेंट वहाँ पर भी zero point forty, forty five था, यहाँ पर भी zero point forty five value है। लिक्विड लिमिट डिफरेंट था और प्लास्टिक लिमिट भी डिफरेंट था। तो चलिए इनका हेल्प करके देखिए, सिंपल सा plasticity index वैल्यू पता है तो डायरेक्ट फॉर्मूले में वैल्यू देखो यहाँ पर क्या है ना, इंटू हंड्रेड नहीं है, ठीक है, इंटू हंड्रेड नहीं है तो डायरेक्ट इसमें परसेंटेज की वैल्यू दोनों परसेंटेज में है तो परसेंटेज परसेंटेज में माइनस कर दो, परसेंटेज में ही वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो ये पॉइंट आप देखेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। 25% plasticity index आ गया, ठीक है। liquidity index की वैल्यू इसमें वैल्यू पुट करो, ये सारी वैल्यू इसमें पुट करो। देखो अग, यहाँ पे, यहाँ पर मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पर 100 का मल्टीप्लिकेशन नहीं किया है, 100 का मल्टीप्लिकेशन नहीं किया है, सारे परसेंटेज की वैल्यू यहाँ पर पुट कर दी है। देखिए परसेंटेज में ही सारे वैल्यू पुट किए हैं, तो ये जो वैल्यू कैलकुलेट करके आएगी वो वैल्यू में आएगी, ठीक है। वैल्यू क्योंकि इंटू हंड्रेड करेंगे तो परसेंटेज में आ जाएगा, तो इंटू हंड्रेड कर लो तो 72% यहाँ पर दिख जाएगा आपको, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट भी यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट की अगर मैं बात करूँ कंसिस्टेंसी index की, तो कंसिस्टेंसी index भी देख सकते हैं, ये formula liquid limit minus natural water content upon plasticity index की फॉर्मूला है। इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट करोगे तो आपकी वैल्यू मिल की, वैल्यू मिल जाएगी, 0.28 वैल्यू मिल रही है। इसमें 100 का मल्टीप्लिकेशन कर दोगे, 100 का मल्टीप्लिकेशन कर दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा कि इसकी परसेंटेज में कितनी होगी, ये वैल्यू आपको पता चल जाएगी, ठीक है।
चलिए कुछ और एग्जाम्पल कर लेते हैं। ये एग्जाम्पल थोड़ा सा डिफरेंट है, ठीक है, जैसे कि मैंने बताया था डिस्ट्रीब्यूशन कर्व वाला, ठीक है, जो डिस्ट्रीब्यूशन कर्व वाला चैप्टर बताया था उससे ये आया है, ठीक है। यहाँ पर बता दिया a grading curve for a soil given effective grain size 0.15। देखिए इफेक्टिव मैंने बोला था, इफेक्टिव ग्रेन साइज किसको, डी टेन को बोला जाता है। डी टेन की वैल्यू देखिए 0.15 दे दिया, thirty percent fine finer size की वैल्यू दे दिया, मतलब डी थर्टी की वैल्यू दे दिया है 0.40 एम एम, और 60% फाइनर साइज मतलब डी सिक्सटी। कई बार ये D thirty, D sixty, D ten लिखा नहीं होता है, आपको खुद ही समझना होता है कि ये किसकी वैल्यू है। तो यहाँ पे डी सिक्सटी की वैल्यू आप देख सकते हैं 0.82 दे दिया। फाइंड द यूनिफॉर्म कोएफिशिएंट मतलब सी यू की वैल्यू, और कोएफिशिएंट ऑफ कर्वेचर मतलब सी सी की वैल्यू, ये आपको फाइंड आउट करना है, ठीक है। फॉर्मूला आपको पहले भी मैंने बता दिया है, फॉर्मूले अगर लिखे हो तो आपको बहुत अच्छे से आ जाएगा। देखिए यहाँ पर यूनिफॉर्मिटी कोएफिशिएंट की वैल्यू क्या है, D sixty upon D ten. आपको डी टेन की वैल्यू भी पता है, डी थर्टी, डी सिक्सटी भी पता है, तो D sixty upon D ten की वैल्यू पुट कर दो, आपकी वैल्यू यहाँ पर देखिए five point four six value आ गया है, ठीक है, 5.46 वैल्यू आ गया है। वही अगर you coefficient of curvature अगर फाइंड आउट करते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं कोएफिशिएंट ऑफ कर्वेचर का, तो कोएफिशिएंट ऑफ कर्वेचर की अगर यहाँ पर आप देखेंगे तो क्या फॉर्मूला है, डी थर्टी का square upon D sixty into D ten. Formula याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहाँ पे सारी वैल्यू पुट कर दी है और आपका आंसर आ गया 1.30। तो इस तरीके से देखिए ये तीन न्यूमेरिकल्स मैं बताया, आगे कुछ और, अ, नेक्स्ट वीडियो में छोटे-छोटे वीडियो बना रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मैं फिर लेकर आऊँगा कुछ ऐसे ही समथिंग डिफरेंट क्वेश्चंस जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। इस तरीके के अभी जो मैंने बताए हैं इस तरीके का अगर क्वेश्चन आता है, आप डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस को उठा के देखो, अपने प्रीवियस ईयर के पेपर को उठा के देखो, उसमें आपको दिखेगा कि बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चन पूछे गए हैं। उन पेपर को लो, बैठो और सॉल्व करो, ठीक है, कि ताकि आपको आइडियाज़ मिल जाए कि कैसे टाइप के क्वेश्चन आते हैं और उसको कैसे सॉल्व करें, ठीक है। फिर भी उसके बाद भी अगर कोई क्वेश्चन देखिए, पेपर आपके पास है, यूनिवर्सिटी के पेपर, यूनिवर्सिटी के पेपर देखिए, उसमें से कौन सा ऐसा क्वेश्चन है जो आपको नहीं समझ में आ रहा है, ठीक है। जो क्वेश्चंस आपको नहीं समझ में आ रहे हैं कि कैसे उसको सॉल्व करें, तो आप मेरा व्हाट्सअप नंबर आपके, अ, जो चैनल है उसके अबाउट में जाइए, वहाँ पे मेरा व्हाट्सअप नंबर है, व्हाट्सअप कर दीजिए, मैं ज़रूर ट्राई करूँगा कि आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करूँ, ठीक है। पहले तो मैं आइडियाज़ दे दूँगा, फिर भी नहीं समझ में आएगा तो सोल्यूशन ज़रूर प्रोवाइड करूँगा वीडियो के माध्यम से या तो फोटो के माध्यम से। तो देखते रहिए और अपने जो दोस्त मित्र हैं उनको भी शेयर करिए कि ताकि वो भी इसका बेनिफिट ले सकें। So thank you for watching this video.